नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपके साथ गोलू कुमार और आप देख रहे हैं ATHNEWS11। आज मैं डेहरी प्रखंड के दरिहट गांव में उपस्थित हूं और आपको बता दें कि आज जो हमारे शख्स जो बगल में बैठे हैं वो एक पहचान के मोहताज नहीं है। आज रोहतास जिला में अपना एक अच्छा एक नाम कमाया है जिसका नाम शशीकांत पाल है। ये 64वीं संयुक्त परीक्षा बीपीएससी में 1450वां रैंक प्राप्त कर एससी एसटी कार्यालय कल्याण पदाधिकारी के रूप में चयन हुए हैं। आज इनसे हम खास बात करेंगे। सर, सबसे पहले हमारे चैनल में आपका स्वागत है।
धन्यवाद।
सबसे पहले सर बताइए कि आप, आपका जो शिक्षा कहाँ से प्रारंभ हुई?
मेरी वर्ग एक से आठ तक की प्रारंभिक शिक्षा मध्य विद्यालय दरिहट से, इसके बाद मैट्रिक मैंने अशोक कुमार जैन उच्च विद्यालय से किया।
कहाँ है ये?
अशोक कुमार जैन उच्च विद्यालय दरिहट में ही स्थित है। और इसके बाद इंटर मैंने आदर्श कॉलेज वाराणसी उत्तर प्रदेश से तथा स्नातक रामकिशोर सिंह कॉलेज डालमिया नगर से किया है।
अच्छा, जो आपने ये आप एक सूचना प्राप्त हुई कि 1999 में शिक्षक के रूप में एक पद स्थापित हुए थे।
जी सर, मैं बीपीएससी द्वारा ही शिक्षक का वैकेंसी निकला था, जिसमें मैं उन्नीस सौ निन्यानवे में चयनित हुआ और मेरी प्रारंभिक पोस्टिंग जो है मध्य विद्यालय पटखौलिया रोहतास प्रखंड में हुई।
प्रथम बार आपने किया। कहा गया है कि, कहा गया है कि सोच और लक्ष्य बढ़ाने से सफलता कदम चूम लेती है। वहीं इन्होंने अपना सारा कार्य और शिक्षक का पद संभालते हुए इन्होंने बीपीएससी का 450वां रैंक प्राप्त कर एक एससी एसटी कल्याण पदा कल्याण पदाधिकारी के रूप में चयन हुए हैं। सर, जो भी लोग हैं जो आपके जैसे अभी तमाम तैयारियां कर रहे हैं, उसके लिए क्या सूचना देना चाहेंगे आप?
तमाम तैयारी करने वाले अभ्यर्थियों से, परीक्षार्थियों और छात्रों से मेरा आग्रह है कि वे लक्ष्य को कभी छोटा मत निश्चित करें। यदि लक्ष्य बड़ा होगा तो उसके नीचे कहीं ना कहीं सफलता मिल जाएगी, और लक्ष्य को ही यदि हम छोटा कर देंगे तो उसके नीचे कहाँ हम रहेंगे। इसलिए जो लक्ष्य तय किया जाए उसमें निरंतर लगे रहने की आवश्यकता है। सफलता और असफलता के बीच मूल अंतर यही है कि सफलता उसे ही प्राप्त होती है जो प्रयास करना नहीं छोड़ते हैं, और जो बीच में प्रयास करना छोड़ देते हैं वही असफल होते हैं। तो मेरा यह कहना है परीक्षार्थियों से और छात्रों से कि अपने लक्ष्य के प्रति निरंतर प्रयत्नशील रहे और धैर्यपूर्वक उस लक्ष्य को प्राप्त करने के, सफलता को प्राप्त करने के लिए प्रेरित रहें और कभी निराश न हो। मेहनत कहीं बेकार नहीं जाता है, एक न एक दिन सफलता अवश्य ही मिलती है। जैसा कि मैं चार बार इंटरव्यू में असफल रहने के बाद भी पांचवी बार मैंने इस बीपीएससी की संयुक्त प्रवेश परीक्षा को मैंने क्रैक किया।
चलिए, इसके लिए तो बहुत बहुत धन्यवाद है। लेकिन एक और एक सूचना है कि आप जब 1999 में एक शिक्षक के पद पे आप शिक्षक बने और इसके बाद 2011 में CRCC संकुल समन्वयक के रूप में भी आपको चुना गया।
जी, यह क्षेत्र के 12 विद्यालयों का शिक्षकों द्वारा चयन होता है इसका, तो सभी शिक्षकों ने मेरा चयन किया और इसमें सभी विद्यालयों के रिपोर्टिंग वगैरह, अनुश्रवण और अनुसमर्थन का कार्य मैंने अभी तक किया और वर्तमान में मैं CRCC मध्य विद्यालय दरिहट के पद पर ही हूँ।
अच्छा, अब आप ये बताइए कि जो आपका बैकग्राउंड कैसा था?
बैकग्राउंड पारिवारिक जो है पृष्ठभूमि, मैं अत्यंत निर्धन परिवार से आता था। मेरे पिताजी और चाचा भेड़ पालन और कंबल बनाने का काम करते थे और उस समय मैं भी काम में उनके सहयोग करता था। और इसके बाद जब मैंने शिक्षक में चयन होने के बाद मैंने अपने सीनियर शिक्षकों से इसके बारे में सुना तो मैं भी उसी दिन लक्ष्य निश्चित किया और जब भी समय मिला शिक्षण कार्य के बाद, ड्यूटी के बाद, तब तक मैंने अपने लक्ष्य को ही केंद्रित रखा। जहाँ भी रहा अपने साथ किताब और जो मुझे काम करना है प्रतिदिन वो मैं साथ अपने डिक्की में रखता था।
कहीं आपने कहीं इसका कोर्स किया कि नहीं किया?
मैंने कोर्स नहीं किया है और ऑनलाइन जो अभी सामग्री उपलब्ध है उसी की सहायता से आज तो इस टेक्नोलॉजी के युग में सब कुछ मोबाइल पर और कंप्यूटर पर उपलब्ध है। उसी से मैंने पीडीएफ और अन्य सामग्री प्राप्त कर नोट्स वगैरह अपने से किताब से अंडरलाइन कर और तैयार किया।
आपको कैसा महसूस हो रहा है जब इतने बड़े पद पे आप एक पद स्थापित होने जा रहे हैं?
मुझे अत्यंत यह गौरव का क्षण महसूस हो रहा है और मैं चूँकि अपने गांव में ही रहकर तैयारी किया और पूरे गांव का उत्साह और मुझे धन्यवाद इस पद के लिए दिया कि यहाँ रहते हुए इस कठिन परीक्षा को में मैंने यह मुकाम हासिल किया।
चलिए, तमाम जानकारी देने के लिए हमारे साथ ये थे शशीकांत पाल जी। बहुत बहुत धन्यवाद आपको।